आदिवासी अभी उस तरीके से खड़ा है कि एक तरव उसको विकाज में करना है, है ना आगे में बढ़ रहा है और दूसरा अपना परंपरा और संस्कृति को ले करके में चलना है अपना कल्चर भूलते जारे हैं, सबको उसे जागरूत करना है कि हम लोग जो आदिवासी सबको एकताम में रहना चाहिए आदिवासीयों को हम सोसन करें, उसको लूटें, उसका जमीन से, जमीन से, जनी से और सब चीज से, शरीर से ये परियास लोग करता है सबको आदिवासीयों को बदने का ये साधिश चल रहा है विस्व आदिवासी दिवस की आप सभी जार्खंड वासीयों को धेर सारी सुपकामनाय और जोहार अभी हम प्लाल रांची में हैं, आपको जानकारी के लिए बता दे, आदिवासी दिवस है, पूरे विस्व में हर एक आदिवासी बहुत धुमभाम से मनाते आ रहा है और अभी हम जार्खंड के लाल रांची में हैं, ये लाल कछरी रोड है और ये जो हमारे बीचे रैली आ रही है, ये आदिवासी छात्रावास से निकल कर आ रही है इनसे चलिया बात करते हैं इस रैली के बारे में आएए बात करते हैं पूरे देश में यहीं संदेश देना चाहते हैं आने वाले समय में कि हमारा जल जंगल जमिन के साथ हमारा जो सवीधानिक रक्षा होना चाहिए सवीधान पर जो हमला हो रहा है अदिवासियों को, SC को, OBC को सभी लोगों को आज बाता जा रहा है धरम जाती के नाम पर बाता जा रहा है उन लोग को हम चताव नहीं देते हैं वे काना चाहते हैं पिजेपी, आरेसस के सरकार को कि हमारे जहां कदिकार है उसको छिन्नक बंद करें अनियत आने वाला समय में डंदा उठाने वाला भी कोई ने रहेगा अभी तेखिया फिलाल में हम लोग पुर्जोर बिरोद करते हैं कि आरेसस और बीजेपी की सारे में हम आदिवासियों को बढ़ने का साधिस चल रहा है इनको बाढ़ना बंद करें और हम चाहते हैं पूरे देश वास्यों से कि दुनिया के मुल्लिवासी एक हो जाओ और एक हो करके अपना हाक के लिए हम लोग लड़े जोहार दादा कहां से आए हैं क्या नाम है अपका मेरा नाम साचीन ynगगत है और और हम लोग आदिवासी साथ ज हम लो मैं पशर्पतारjuगा वो लोग हम सब एक साथ मिल करके 20 वासी दिवस का उसर पर हम लोग है कि उल्ला सर अर्ज के साथ में अपना पसिती दर्श करार हैं मतलब यह खासकर यूद थी इसमें जो भी भाज इतना भी है सब यूद कही हाथ है मतलब स्टूडेंट कही हाथ है सब इस्टूडेंट लोग है चातर चातर आएं लोग है तो एक सवाल था ठीक है आज नोव अगस्त है आज आप देख रहें अधिवसी मतलब इतना अखूस है बाकि कि जो तीन सो चौन सड़ दिन है आप आदिवसी को कैसे देख पाते हैं अधिवसी की सित्री ऐसे है ना कि आदिवसी के पास में जमीन है जंगल है संसाधन है तो जाहिर सी बात है कि हम लोग के पास नहीं है हम लोग के पास है तो बात यह है कि आदिवासी अभी उस तरीके से खड़ा है कि एक तरव उसको विकास भी करना है आगे भी बढ़ रहा है और दूसरा अपना परंपरार सुस्कृति को ले करके भी चलना है है ना तो दोनों में समंझे समना करके उसको आगे बढ़ने के लिए अम लोग परियास कर रहे हैं ठीक है थोड़ा दीरे चल रहे हैं लेकिन अम लोगों के दारा से करीब पहुचेंगे आगे बढ़ेंगे विकास करेंगे सचीजह को, रोकने के लिए यूद का कितना हात होना चाहें इस चीज़ को लेकर में कितना महत्वा है इसमें मेरा तो यह कहाना है कि जब तक पढ़ेंगे नए तब तक सम्झेंगे कैसे तो अगर चीजों को सही करना है सुचारू रूप से चलाना ठीक करना है तो निश्चित रूप से यूद को आगे आना पड़ेगा और खास कर कि वह लागे आने से भी कामने चलेगा पढ़ना भी है और आगे भी आना है अपना ही अधिकार का बात भी जहां जिस पटल पर रख सकते हैं वहां पर आपको रख काले हैं कुछ तो मोटीव होगा कैसे तैयारी किये थे देखे आज अंतरराष्टी विश्व आदिवासी दिवस के सुभावसर पर आपके चैनल के माध्यम से पूरे देश के आदिवासियों काम सुभकामनाय देंगे धन्यबाद देंगे आज सभी कोई खुसी मना रहे है और यह अदिवासी होस्टेल का यह गुरूप है इसमें सभी लोग मिलके हमारे चात्र परमूख और सुप्रिंटेंडेंडेन मिलके हम लोग जो जुलूस निकाले यह प्रोसेसन अभी भिरायलाल होते हुए पुराना जेल परिसर जाएंगे और वहां हम लोग सभी कोई आपको जानकारी के लिए बता दे कुछ दिनों पहले एक घटना घटी थी पाखुड में वहां आदिवासी चात्रवास में जो है रातों रात उनके उपर लाथी बरसा दिया गया था और उनके इसको लेकर अभी तक किसी तरह का कारवाही नहीं हुआ है जो भी हो पाया है पर खालचा फुनका ही हो पाया है। चले यहां दादा लोग हैं थोड़े बड़े हैं उनसे थोड़े सा जानकारी लेते हैं उनका क्या कहना है आदिवासी जो छात्रों के साथ में जो इस तरी के जो मतन chron specially मतन्त ही बेरमे से उन्नोगे को मारा पीटा गया था उनका क्या कह कि देखें यह सवाल मेरा इसलिए है कि पीछे भी आदिवासी छात्राओं कही रैली है तो यह सवाल करना भी एक बात है जोहार कि अधिवासी दिवस है और इसके लक्ष में पूरे भारत के वासियों को हार्दिक बदाई देते हैं उन्साब का सहयोग और मारक दसन मिले जहां तक रही बात आदिवासियत की तो यह भारत की सरकार ने हमको आदिवासी से छुपा के रखा गया था हमको आदिवासी मानती नहीं थी जैसा कि आपने बड़ा बड़ा जब्बांद बनता है विश्व बैंक से जब लोन लेता है तो उसको देना पड़ता है कि आदिवासी बेगर हो रहे है अन्याता नहीं लेकिन भारत की सरकार ने कभी आदिवासी है ऐसा कभी लिखीत में न आना है और आज हम पूरे भारत वर्ष के आदिवासी आज 9 अगस्त को आदि दिवास हम लोग पूरे धुमधाम से मना रहे हैं जो आप देख रहे हैं यह आदिवासी कल्यान विभाक का चात्रवास है जितने बच्चे हैं कि उत्षा हैं अपने अधिकार के लिए अधिकार का बात हो रहा है तो मेरा मानना है कि यहाँ छात्रवास का रहली निकल रहा है आपको आप सब्सक्राइद यह आज वहाँ हुआ पता कल को यहां हो जाएं तो फिर भी आपको यह भी पता होगा सरकार के तरब से अभी तक कुछ भी मतलब जो किसी तरीके का commitment नहीं मिला है तो आपका क्या कहना इस बार में बताइएगा चुकि देखिए आदिवासी को प्रारम से जब अंग्रेज था राजा राजाओं का सासन था हम लोगों को धांगर बनाया हम लोगों को धांगरीन बनाया सोसन किया बिना पैसे का बेगारी कराम कराया इसी तरह से अभी भी मान सिकता उनकी है कि आदिवासी को हम सोसन करें उसको लूटे उसका जमीन से जमीन से जहनी से और सब चीज से सरीर से यह परियास लोग करता है जो देखने को मिला है चुकि सरकार ने आदिवासी के उत्थान के लिए दूसरे के बाराबारी आने के लिए इस बारे में कुछ नहीं बोले आपका क्या गहना इस बारे में मैं आदिवासी दिवस के अफशर करे और मुख्यमंतरी महोबे से मैरा या घरह होगा यह पातुर में आदिवासी कल्यान छ theoवास में कूलीस प्टा गिया पूरे आदिवासी प्रेशट में आये हैं चलिए उन से तोई साब बात करते हैं जोहर दादा, जोहर दादा, जोहर, प्रादा, आपका नाम बता हिएगा, अनुपुरा, दादा, मतलब आप पुरे ड्रेस कोट आपका बहुत यूनेक लग रहा है, मतलब कुछ तो सोच के आप ड्रेस कोट या अपना हैं, फोड़ा पता हिएगा इसके बारे में, आज विस इसके सी वह उसर पर हम लोग एगजूट हुए हैं, और आज हमको मोका मिले, कुछ मतलब कुछ अलग परहावा करें, कुछ अलग हमको अपना दर्साने के लिए मिले, कि हम लोगों को जोल, जंडल, जमीन, जो कुछ भी है वो बचाना है, और इसके मातियां से हम लोग एग मतलब आदिवासी ड्रेसद में आए हुए हैं, तो आप आने वाले जो हम लोग जैसे अभी चैनल में बहुत यूथ देख रहोंगे, हम लोग आदिवासी यूथ वगेरा, तो आप उनलोगों को कुछ संद्यासा देना चाहेंगे इस ड्रेस कोड और ये आदिवासी दिवस हाँ जरूर देना चाहूंगा, मैं अपने तरफ से कहना चाहता हूं कि जो जैल, जंगन, जमीन है वो सब को बचाना पहुत जरूरी है, आज कल देखी रहे होंगे किस तरह से बीमारी तरह से फेर रही है, कोई स्वस्त नहीं है, तो वही लोगों इसका मतलब इस सब किस तर जान सकता है, हम लोग तो कुछ कह नहीं सकते हैं, इसलिए यह सब को बचाना बहुत जरूरी है, यह संदरी को भी बढ़ाते हैं, हमारे प्राकृती को पुरा मतलब अपनाए हुए है, हाँ, पुरी तरह से, तिलहाल इस रैली में आदिवासी चात्राबास से कुछ चात्रा मेरा हो नाम वह मनिशा, मनिशा, आप कैसा लग रहा है, मतलब अपना कल्चर भूलते जा रहे हैं, सबको उसे जागरूत करना है, कि हम लोग जो आदिवासी, सबको एकतामे रहना चाहिए, अपना कल्चर को कभी बोला नहीं चाहिए, बहुत सार ऐसा है, जिसे कि हम लोग बिच़डते जारहा है, और मलोग जो है, जो मांग है या कुछ वोच पूरा नहीं होता है, बहुत कुछ आइसा है, जो हम लोग नहीं हो रहा है, और मतलब कि कब से तायरी कर रहे थे, मनिशा इस दिन के लिए, हमें हर साल 9 अगस्त को ही होता है, तो हम लोग यह यह इस दी इस दिन के बहुत दिनों से इंतिजार कर ले थे हम लोग आधी विस्व आधी दिवस है जो हम लोग अच्छा सेलिबरेट करेंगे सो बोलने हम लोग नाजकान सब अपना कल्चर दिखा रहे हैं जैसे कि वो बिर्सम उंडा का ये कर रहे हैं ये सब सारा अपना रिती रही सबको फॉलर करें जो हम लोगे पुर्व zwr जितना हम लोगा देश के सुजवता कुछ करें वो सबको हम लोग याद करना चाहीं उन लोग बहुत बहूब na naticky बस ये जहार और भी दीदॉ कreptta है ॉजहार जोहार को को अब्स दुलारी तीन मेरा नाम मूल मौत अच्छ अगुश दीदिया है कंटीनुऊ बहुत लबे समय से गाना गाते हुए इस रहली को सान बढा रही है और ऐसे भी एक कता है कि आदवासों का बोलना ही गाना है और चलना ही उनका मृत्य है चलिए दीदियों से बात करते हैं वो जो गाना गारी है थोड़ सा इसका मतलब थोड़ा से नर्वा सो रही है इसे भी आंदिवासी बह। वहुद से नहीं का आध कर रही है तुल्हाल और मुदनके बात आधार करें सारी जानकारियां आपको शेयर करेंगे तब तक के लिए वीडियों पे बने रहे हैं जुहार